मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज लालनाथ के कुछ दोहे ले रहे हैं। संत लालनाथ राजस्थान से आते हैं। बड़ी प्यारी कहानी है और ओशो ने बड़े प्यारे अंदाज में इस कहानी को कहा है। कहते हैं कि गालिब का है अंदाजे बया और ओशो के कहने का अंदाज तो तुम जानते ही हो। शादी के बाद गौना कराकर लालनाथ लौट रहे हैं अपने गांव को। रास्ते में एक गांव पड़ता है लिखमा देसर। संत कुंभनाथ गोरखनाथ की परंपरा के संत है। वे समाधि ले रहे हैं, अपने से ही गड्ढा खोदा है और जीवित समाधि में प्रवेश कर रहे हैं। एक पुकार दिए चले जाते हैं, अरे और है कोई लेवनहारा, प्रसाद बट चुका है, तरबूज का प्रसाद सारा गांव करीब करीब ले चुका है। फिर भी कुंभनाथ पुकारे चले जाते हैं, अरे और है कोई लेवनहारा। तभी लालनाथ के मन में एक बिजली सी कौंधती है। कुंभनाथ के सामने बैठ जाते हैं हाथ पसार कर, आंखें चार होती है, कुछ पुराना ख्याल में आता है और उस परम मौन में कुंभनाथ और लालनाथ के बीच कुछ घटित होता है। परम संगीत बज उठता है लालनाथ के चेतना में, जो बुद्ध और महाकाश्यप के बीच में कभी हुआ था कि परम मौन में आखिर क्या दिया बुद्ध ने महाकाश्यप को। कुछ ऐसा ही समझो कुंभनाथ और लालनाथ के बीच घटित होता है और लालनाथ वहीं कुंभनाथ के होकर रह जाते हैं। अपनी पत्नी को कहते हैं कि अब तुम जाओ, अब तो मैं कुंभनाथ की धारा को, कुंभनाथ की परंपरा को, कुंभनाथ की साधना को, कुंभनाथ की देशना को आगे बढ़ाने की जिम्मेवारी मेरी है। और पत्नी भी बड़ी अद्भुत है, कहती है अब मैं कहाँ जाऊँ, अब मैं भी साधना करूँगी। और वहीं लिखमा देसर की एक पहाड़ी पर पत्नी भी कुटिया बना लेती है, साधना रत हो जाती है। लोग पूछते हैं, उनके मित्र पूछते हैं जो लौट रहे थे कि भाई अगर यही करना था तो तुमने शादी क्यों की? लालनाथ बहुत प्यारा जवाब देते हैं, कहते हैं बेहड़ा लिखिया ना टले, जो भी विधाता ने लिख दिया है उसे टाला नहीं जा सकता है। लिखा था विधाता ने तो शादी हो गई, और शादी के बाद ही संन्यास लेना था तो वह भी घटित हो गया। बड़े प्यारे वचन हैं लालनाथ के, सुनो। हंसा तो मोती चुगै, बगुला गार तलाई। साधना के मार्ग पर या तो तुम हंस की तरह चल सकते हो या बगुले की तरह चल सकते हो। बगुला क्या करता है? बस चुनता है, गंदगी को चुनता है, कीचड़ को चुनता है, मछली को चुनता है। जो भी प्रदूषण तत्व हैं, जो भी विकार तत्व हैं, उसको बगुला साफ करता है तालाब से, और जो भी मोती है उसे हंस चुगता है। साधना के दो मार्ग हैं, एक विहंगम मार्ग है और एक पिपीलिका मार्ग है। विहंगम मार्ग पंछी जैसा है, जैसे पंछी वृक्ष पर नीड़ भी बनाता है और मान लो खजूर है तो उसको खजूर को खाएगा भी और वहीं नीड़ भी बनाएगा, वो जमीन पर पंछी नहीं आता। एक पिपीलिका मार्ग है, चींटी का मार्ग है। चींटी चढ़ती है पेड़ पर, खजूर का रस चखती है और चख कर फिर नीचे आ जाती है। ऐसा ही ध्यान के जितने भी मार्ग हैं, कर्मयोग है, तंत्र योग है, हठ योग है, भक्ति योग है, ज्ञान योग है, राज योग है, सांख्य योग है, ये सब पिपीलिका मार्ग है। तुम चढ़ोगे आकाश में, लेकिन फिर तुम्हें आ जाना पड़ेगा जमीन पर। लेकिन विहंगम मार्ग, नाम का मार्ग, शब्द का मार्ग, ओंकार का मार्ग, सुमिरन का मार्ग कुछ ऐसा है कि न केवल तुम खजूर का रस चखते हो, बल्कि तुम्हारा नीड़ भी वहीं बन जाता है। इसीलिए तो विहंगम मार्ग है, ये हंस का मार्ग है। इसलिए ठीक कहते हैं लालनाथ, हंसा तो मोती चुगे, बगुला गार तलाई। हंस हमेशा नाम का मोती चुगता है, हंस हमेशा विहंगम मार्ग से चलता है, और जो बगुले की तरह हैं वो कुंडलनी जगा रहे हैं, तंत्र की साधना कर रहे हैं, अघोर पंथ में फंस गए हैं, तरह तरह की साधनाओं में उलझ जाते हैं। कोई आग जला करके बैठा हुआ है, कोई एक पैर पर खड़ा होकर के खड़ेश्वरी बन गया है, नाना प्रकार के प्रपंच पाले रहते हैं। देखने में बड़ा प्रभावशील लगता है, बगुला को देखो बड़ा ध्यानी ज्ञानी लगता है, हंस को देखो बड़ी मस्ती में डोलता है। दोनों को देखो तो बगुला से ज्यादा प्रभावित हो जाओगे। एक पैर पर खड़ा है, ध्यान लगाए। गुरु गोविंद सिंह जी ने बड़ा मजाक उड़ाया है इन ध्यान मार्गियों का। कहते हैं गुरु गोविंद सिंह जी कि कहा भयो जो दो लोचन मूद के, बैठ रहियो बक ध्यान लगायो। दो आंख बंद करके बगुले जैसा ध्यान में तुम बैठ गए हो। नहात फिरियो लियो सात समुद्रन, लोक गए पर लोक गवायो। और पता नहीं क्या क्या करते रहते हो, तीर्थ जाते हो, व्रत करते हो, तप करते हो, दान करते हो। कहते हैं लोक गए पर लोक गवायो, बास कियो बिखियान सु बैठ के, ऐसे ही ऐसे सु बैस बितायो। और नहीं तो शास्त्रों की व्याख्या करना शुरू कर देते हो, पंडित बन जाते हो, और ऐसे ही ऐसे उम्र तुम्हारी बीत जाती है। साँच कहूँ सुन ले हूँ सबे, जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो। यह जो प्रेम का पंथ है, उस नाम को जानो, उस शब्द को जानो, हरि को जानो, उस गोपाल को जानो, उस कृष्ण को जानो और उसके प्रेम में पड़ जाओ। यह हंसों का मार्ग है, जिसके लिए कहते हैं कि हंस होता है वो हमेशा मोती पर उसका ध्यान है। ऐसे ही तुम हंस बन जाओ, तुम्हारा ध्यान हमेशा राम नाम के सुमिरन में लगा रहे। कहते हैं लालनाथ, हरिजन हरसु यूं मिलिया ज्यों जल में रस भाई। फिर क्या होता है, जैसे जल है और रस है, अगर मिला दो तो पता नहीं चलता कि अब रस कहाँ है और जल कहाँ है। ऐसे ही जब राम के सुमिरन में तुम जीना शुरू करते हो तो राममय हो जाते हो। जैसे कबीर कहते हैं, लाली मेरे लाल की जित देखूं तित लाल, लाली देखन मैं गई मैं भी हो गई लाल। अब पता नहीं चलता, बूंद समानी समुद्र में सो कत हेरी जाई, हेरत हेरत हे सखी रहा कबीर हेराई। बिल्कुल राममय हो जाते हो। वह भक्त और भगवान का जो भेद है वह भेद भी जब मिट जाता है, ये हंस का मार्ग है। हरिजन हरिसु यूं मिलिया, जो हरि का जन होता है, जो हरि का भक्त होता है, जो नाम का प्रेमी होता है, जो नाम का स्नेही होता है, वह ऐसा मिल जाता है नाम के साथ कि बिल्कुल अभेद हो जाता है, अभक्त हो जाता है। भक्त वो विभाग ही सारा समाप्त हो जाता है। क्यों पकड़े हो डालिया, नहचय पकड़ो पेड़। देखो साधना का सूत्र दे रहे हैं, डाल क्यों पकड़ रहे हो, उस वृक्ष को पकड़ो। मुझे याद है जब मैं छोटा था तो मेरे गांव के करीब एक दो किलोमीटर दूरी पर एक गांव था जहां जामुन के वृक्षों का बगीचा था। तो हम सब वहां जाते थे और बच्चों को तो जानते हो जामुन बड़ा प्यारा होता है और जामुन के पेड़ बड़े ऊंचे होते हैं और उसकी डाली बड़ी कमज़ोर होती है। लेकिन यह बिना सोचे समझे कि कभी डाली टूट सकती है, हम गिर सकते हैं, एक बार मैं बिल्कुल चढ़ गया बहुत ही ऊपर और पतली डाली के बिल्कुल ऊपर चढ़ता चला गया क्योंकि जामुन बहुत ही फला था। और एकाएक आंधी का झोंका आया, खूब जोर की हवा आई और जोर से डाली लहराने लगी। मुझे लगा कि आज तो बस ज़िंदगी का आखिरी दिन आ गया। इतनी जोर से झोंका चलने लगा। जब मैं ये वचन पढ़ रहा था लालनाथ के, तो मुझे वो घड़ी याद आ गई कि मैंने डाली को पकड़ लिया जोर से। आज मुझे ख्याल आता है कि बच गए उस दिन। खुदाया ना खुदा, जिसको चाहो बख्श दो इज्जत। हकीकत थी कि कश्ती इत्तफाकन बच गई अपनी, नहीं तो उस दिन तो बिल्कुल काम तमाम ही समझना। तो पकड़ना हो तो जरा पेड़ को पकड़ो, ये डाली को क्यों पकड़े हो? ये जो दूसरे मार्ग हैं, तप के, जप के, कर्मयोग के, तंत्र योग के, अघोर पंथ के, कुंडलनी योग के, ये सारे वो डाली की तरह समझ लेना। असली जो वृक्ष है वो ओंकार का वृक्ष है, नाम का वृक्ष है।
उसको पकड़ो, तब जाकर के तुम्हारा निस्तार होता है। क्यों पकड़े हो डालिया, निश्चय पकड़ो पेड़। और लोग ध्यान तो बड़ी दूर की बात है, लोग सिद्धांत पकड़ लेते हैं और सिद्धांतों पर चलना शुरू कर देते हैं, सूत्रों पर चलना शुरू कर देते हैं। नहीं, सूत्र से काम नहीं बढ़ेगा, सिद्धांत से काम नहीं चलने वाला है। पकड़ना ही है तो ओंकार को पकड़ो, उसको जानो। लेकिन पकड़ने के पहले उसको जानना होगा। नाम ही नाम ले लिया, लोग नाम लेते रहते हैं, खुदा का, राम का नाम ही नाम ले लिया, जानते उसे वाकई नहीं, कहते हो बस खुदा खुदा, देखा उसे कभी नहीं। ऐसे खुदा की बंदगी कुफ्र है, बंदगी नहीं, खाली जो गुजरे एक नफस, मौत है जिंदगी नहीं। नाम लेते हो अगर जानते नहीं हो तो नाम लेना कुफ्र है, और बिना नाम लिए अगर जीते हो तो वह हर क्षण जो विस्मरण में जीते हो मौत के समान है। तो नाम योग का जो मार्ग है, लय योग का या सहज योग का जो मार्ग है, उस नाम को किसी सदगुरु के द्वारा जानो और उसके सुमिरन में जियो, उसको पकड़ो, उस ओंकार के वृक्ष को पकड़ो। गौआ सेती निस्तरी के तारेली भेड़, कहते हैं कि वैतरणी पार करना हो तो गौ की पूंछ को पकड़ना होगा। यह तथ्य हो या नहीं, लेकिन उपमा बड़ी सुंदर दे रहे हैं लालनाथ कि कोई भेड़ की पूंछ पकड़ करके वैतरणी पार तो होता नहीं। ऐसे ही अगर तुम्हें भवसागर पार करना है तो ओंकार रूपी गौ की पूंछ पकड़ो, बाकी साधनाओं की पूंछ पकड़ना ऐसे ही है जैसे भेड़ की पूंछ पकड़ करके कोई भवसागर पार करना चाहता है। सार्थक को पकड़ो, निरर्थक को छोड़ दो। कहते हैं लालनाथ, हौफा ले हर नाम की अमी अमल का दौर, साफी कर गुरु ज्ञान की पियो जो आठ पहर। बड़ी प्यारी उपमा दे रहे हैं। जो संत होते हैं, बहुत सारे साधु संतों को तुम देखते होगे, गांजा पीते हैं और चीलम में साफी जो कपड़ा लगाते हैं, तो कहते हैं हौफा ले हर नाव की। अरे गांजे की चीलम का जो कश लेते हो तुम, वो गांजा का कश क्या लेते हो? हरि नाम को चीलम में भरो और उसका कश लो, और अमी अमल का दौर, और वो अमृतमय शराब पियो, परमात्मा की शराब पियो। ये कड़वी शराब क्या पीते हो? और साफी कर गुरु ज्ञान को पियो जो आठ पहर। और गुरु जो देशना दे रहा है, गुरु जो मार्गदर्शन दे रहा है, उसकी साफी, वो जो रुमाल जो चीलम पर रखते हैं उसको साफी कहते हैं, उसको साफी बना लो और फिर आठ पहर पीते रहो। आओ एक मैकदा बनाए हम, शेख वाइज को भी पिलाए हम। एक मैकदा, राम की मैकदा बना लो और उसको पीते रहो। आओ एक मैकदा बनाए हम, शेख वाइज को भी पिलाए हम। जिंदगी खुद में एक इबादत है, राज की बात ये बताएं हम। घर के बाहर बहुत अंधेरा है, आओ भीतर शमा जलाएं हम।
आश की बेखुदी नहीं यारो, प्यार को बंदगी बनाए हम। इश्क में रोने का है क्या मतलब, आओ हंसकर पिए पिलाएं हम। मेरे मुर्शिद ने इल्म ऐसा दिया, देखो ओशो की बात हो रही है, मेरे मुर्शिद ने इल्म ऐसा दिया, आदमी से खुदा हो जाएंगे हम। अगर उस शराब को पियो तो बंदे से तुम खुदा हो जाते हो। परमात्मा की शराब को पीना और फिर उसके साथ एक हो जाना, यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.